Hello students, this is Tanusri. तो आज हम शुरू करेंगे Exercise 1.1 से क्वेश्चन नंबर 1। तो देखो क्वेश्चन नंबर 1 की ए पार्ट में क्या बोला गया है, write down a pair of integers whose sum is minus seven. तो इंटीजर्स की एक पेयर हमें लिखना है जिसका सम है माइनस सेवन, मतलब ऐसा दो इंटीजर्स लिखना है जिसको ऐड करो तो आएगा माइनस सेवन। तो ये हम करेंगे, पर पहले हम इंटीजर की जो रूल्स है ना वो एक बार देख लेते हैं। देखो इंटीजर्स में क्या होता है, जब दो इंटीजर्स का साइन सेम होता है तो क्या करना होता है, ऐड करना होता है। और जब दो इंटीजर्स का साइन डिफरेंट रहता है, अलग-अलग रहता है, तो सब्ट्रैक्ट करना होता है। और ग्रेटर नंबर का साइन हमेशा आंसर का साइन हो जाता है। तो ये सिर्फ हम याद रखेंगे। अच्छा अभी देखो यहाँ पे माइनस सेवन है, तो माइनस को फर्स्ट हम इग्नोर करते हैं। तो सेवन कैसे आएगा, देखो फाइव प्लस टू करो तो आ जाएगा सेवन, पर हमें यहाँ पे साइन देखना है, है ना, तो माइनस सेवन है, मतलब ग्रेटर नंबर का साइन यहाँ पे आंसर में होता है, है ना। तो फाइव और टू में से ग्रेटर नंबर कौन सा है, फाइव है, तो यहाँ पे माइनस फाइव होगा, ठीक है। अच्छा अभी देखो यहाँ पे माइनस है और यहाँ पे प्लस है, तो जब माइनस और प्लस जब डिफरेंट साइन रहता है तब क्या करना होता है, सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करने से आंसर चेंज हो जाएगा। तो हम क्या कर सकते हैं, देखो ये तो हम चेंज नहीं कर सकते, मतलब इसका साइन हम चेंज नहीं कर सकते, पर हम टू जो है ना इसको हम माइनस में ले सकते हैं, माइनस टू ले सकते हैं। तो देखो अभी हम देखते हैं माइनस फाइव है ना यहाँ पे, अच्छा माइनस फाइव प्लस माइनस में क्या होता है, प्लस माइनस में माइनस हो जाता है। जब मल्टीप्लाई करो ना, प्लस और माइनस का जब मल्टीप्लाई करोगे तब क्या होता है, माइनस ही होता है, तो माइनस टू हो जाएगा। अच्छा अभी देखो सेम साइन है, सेम साइन रहने से ऐड करना होता है, तो फाइव प्लस टू करो सेवन हो जाएगा और ग्रेटर नंबर का साइन यहाँ पे हो जाएगा, तो आंसर माइनस सेवन ही होगा। तो हमें दो इंटीजर्स ऐसा ले लेना है, इसको ऐड करो तो माइनस सेवन होगा। तो देखो ये सिर्फ ये दो लेने से ही ये आंसर नहीं आएगा, और भी दो इंटीजर्स ले सकते हो। जैसे कि देखो फोर प्लस थ्री करने से सेवन आएगा ना, तो माइनस में हमें चाहिए तो माइनस फोर और यहाँ पे माइनस थ्री कर दो। देखो माइनस फोर प्लस माइनस में माइनस थ्री, तो देखो सेम साइन है तो ऐड हो जाएगा फोर प्लस थ्री सेवन और ग्रेटर नंबर का साइन माइनस हो जाएगा, ये हो सकता है। और देखो क्या हो सकता है, माइनस सेवन ना तो माइनस एट प्लस वन ये करो। देखो एक नेगेटिव इंटीजर ले लो, एक पॉजिटिव इंटीजर, ये भी हो जाएगा। देखो डिफरेंट साइन है, अलग अलग साइन है, है ना, तो अलग अलग साइन रहने से सब्ट्रैक्ट करना होता है, तो एट माइनस वन करने से सेवन होगा और ग्रेटर नंबर का साइन माइनस है तो माइनस हो जाएगा। तो ऐसे भी कर सकते हो।
तो बहुत सारा आंसर हो सकता है, पर यहाँ पे सिर्फ एक ही पेयर ऑफ इंटीजर्स लिखना है, तो इंटीजर्स की एक ही पेयर हमें लिखना है, तो हम ये ही ले लेते हैं, माइनस फाइव और माइनस टू यही ले लेते हैं, ठीक है। तो ये भी कर सकते हो, ये आंसर भी सही है। अच्छा, तो ये था ए पार्ट। अभी हम नेक्स्ट बी पार्ट देखेंगे। नेक्स्ट बी पार्ट देखो, write down a pair of integers whose difference is minus ten. तो यहाँ पे क्या बोला गया है, ऐसा दो इंटीजर्स हमें लिखना है जिसका डिफरेंस निकालो, मतलब माइनस करो तो आएगा माइनस टेन, ठीक है। अच्छा, तो फर्स्ट हमें क्या करना है, फर्स्ट हम ये जो साइन है ना इसको हम इग्नोर करेंगे, ठीक है। तो टेन कैसे आएगा, देखो थर्टी माइनस ट्वेंटी करो तो आएगा टेन, है ना। पर हमें साइन देखना है, तो देखो यहाँ पे माइनस में है, मतलब ग्रेटर नंबर का साइन आंसर में होता है, और थर्टी और ट्वेंटी में से ग्रेटर नंबर है थर्टी, तो यहाँ पे साइन माइनस का होगा, है ना। अच्छा, अभी देखो माइनस थर्टी माइनस ट्वेंटी, तो यहाँ पे सेम साइन है, सेम साइन रहने से क्या करना होता है, ऐड करना होता है, तो थर्टी प्लस ट्वेंटी करने से तो आंसर चेंज हो जाएगा। तो हम क्या करेंगे, देखो इसका साइन तो हम चेंज नहीं करेंगे, पर इसका साइन हम माइनस ले सकते हैं, तो माइनस ट्वेंटी ले लेते हैं, यहाँ पे माइनस थर्टी और यहाँ पे माइनस ट्वेंटी ले लेंगे, और बीच में यहाँ पे माइनस ही होगा, ठीक है। अच्छा, अभी देखो यहाँ पे लिख लेते हैं माइनस थर्टी, माइनस माइनस में क्या होता है, माइनस माइनस मल्टीप्लाई करो तो प्लस हो जाता है, तो प्लस ट्वेंटी। अभी देखो अलग अलग साइन है, है ना, तो अलग अलग साइन रहने से सब्ट्रैक्ट करना होता है। थर्टी माइनस ट्वेंटी करो तो टेन होगा, और ग्रेटर नंबर का साइन यहाँ पे हो जाएगा माइनस में, तो माइनस टेन होगा आंसर, ठीक है। तो माइनस थर्टी और माइनस ट्वेंटी इसका अगर डिफरेंस निकालो तो ये आएगा। तो सिमिलरली ऐसे भी कर सकते हो, देखो ट्वेंटी माइनस टेन, तो ये करने से क्या आएगा, टेन आएगा, है ना। तो माइनस में चाहिए तो माइनस ट्वेंटी और यहाँ पे माइनस टेन, तो minus twenty minus minus plus ten हो जाएगा, तो ट्वेंटी माइनस टेन टेन होगा, और यहाँ पे ग्रेटर नंबर का साइन ही होगा। तो ये भी कर सकते हो, देखो ये भी कर सकते हो, ट्वेल्व माइनस टू करने से क्या होगा, टेन होगा ना। अच्छा, तो माइनस में हमें चाहिए तो ग्रेटर नंबर का साइन हमें माइनस चाहिए, तो माइनस ट्वेल्व और यहाँ पे माइनस टू कर दो, तो minus twelve minus minus plus हो जाएगा टू, तो माइनस ट्वेल्व प्लस टू, देखो अलग अलग साइन है तो सब्ट्रैक्ट करना होता है, ट्वेल्व माइनस टू करने से टेन होगा और ग्रेटर नंबर का साइन माइनस है तो माइनस होगा, तो ये भी कर सकते हो, ठीक है। अच्छा, तो कोई एक पेयर ऑफ इंटीजर्स सिर्फ लिख लेना है, तो सब आंसर ही सही होगा।
अभी हम नेक्स्ट सी पार्ट देख लेंगे। नेक्स्ट सी पार्ट देखो, write down a pair of integers whose sum is zero. तो ऐसा दो इंटीजर्स हमें यहाँ पे लिखना है जिसको ऐड करो तो ज़ीरो आएगा। तो देखो ज़ीरो कैसे आएगा, तो यहाँ पे हमें सेम इंटीजर ले लेना है पर डिफरेंट साइन का लेना है। देखो टू और यहाँ पे भी हम टू ले लेंगे पर डिफरेंट साइन होना चाहिए। देखो ये प्लस का है ना, तो ये हम माइनस का ले लेंगे। तो देखो डिफरेंट साइन है, डिफरेंट साइन रहने से क्या करना होता है, सब्ट्रैक्ट करना होता है। तो टू माइनस टू करो, ज़ीरो आ जाएगा, है ना। तो हम ऐसे कर सकते हैं। या तो देखो माइनस थ्री प्लस थ्री करो तो क्या होगा, देखो डिफरेंट साइन का है ना तो सब्ट्रैक्ट होगा, थ्री माइनस थ्री ज़ीरो हो जाएगा। अगर हम माइनस थर्टीन प्लस थर्टीन करें तो भी ज़ीरो ही आएगा। तो कोई भी इंटीजर ले लो, सिर्फ क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए और डिफरेंट साइन का होना चाहिए, तो ही ज़ीरो आएगा। ठीक है, तो एक ही पेयर ऑफ इंटीजर लेना है तो कोई भी एक पेयर ऑफ इंटीजर ले सकते हो बस। तो ये था क्वेश्चन नंबर वन। तो ये था इस एक्सरसाइज की फर्स्ट पार्ट और सेकेंड पार्ट की वीडियो की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा।